नमस्कार दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे India GK के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs, और खाली हम रटते या फिर पढ़ते नहीं हैं, हम क्वेश्चंस को समझने का प्रयास करते हैं और उसके साथ में उस क्वेश्चन से संबंधित आपके जो फैक्ट अदर फैक्ट बनते हैं उनके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो वीडियो में आप काफ़ी कुछ सीख कर जाने वाले हो। वैसे इस वीडियो में मैंने Indian polity, history, economics और geography चारों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को कवर किया है। वैसे ही नंबर ऑफ क्वेश्चन 10 रहेंगे, परंतु यदि आप वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं, कॉपी पेन साथ में रखते हैं, तो इस वीडियो में आप लगभग 100 से 150 क्वेश्चन सीख कर जाने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में खुला बाजार परिचालन किसे निर्दिष्ट करता है? सबसे पहले तो भैया इसी पे बात करते हैं कि ये जो खुला बाजार परिचालन है इसका बेसिकली मतलब क्या होता है। खुला बाजार परिचालन को इंग्लिश में बोलते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। क्या बोलते हैं? OMO बोलते हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन। तो इसका मतलब क्या है? तो बेसिकली होता क्या है कि आरबीआई ना, आरबीआई क्या करता है, आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी तैयार करता है, एमपी यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी तैयार करता है। जैसे देश में यदि महंगाई ज़्यादा बढ़ रही है, जिसको बोलते हैं मुद्रास्फीति, या फिर देश जूझ रहा है मंदी की मार से, रिसेशन की मार से जूझ रहा है, तो भैया अर्थव्यवस्था चाहे किसी भी देश की हो, ये दोनों ही स्थितियां काफ़ी ज़्यादा खराब होती है। या तो देश में महंगाई बढ़ती है तो भी वो स्थिति आपके लिए ख़राब है, क्योंकि एक आम व्यक्ति की बात करें तो उसको जो भी वो परचेज करता है कुछ भी, तो उसके लिए काफ़ी महंगा साबित होता है, तो उसको दिक्कत का सामना करना पड़ता है यदि देश में कंटिन्यूसली महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पाता है वस्तु को खरीदने में। और यदि देश यानी कि मंदी की मार से जूझ रहा है, इसका मतलब क्या है कि देश में भैया पैसा नहीं है, देश की सरकार के पास पैसा नहीं है, देश की जनता के पास पैसा नहीं है, तो दोनों स्थिति आपकी बहुत भयानक होती है। अब इसी को एडजस्ट करने के लिए, इसी को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई क्या करता है, मौद्रिक नीति तैयार करता है, जिसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी। तो जिस OMO की हम बात कर रहे हैं, ये भी आपका एक मॉनेटरी पॉलिसी का क्या होता है, एक उपकरण होता है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंस्ट्रूमेंट होता है। अब इसका मतलब क्या है, जैसे आपने सुना होगा रेपो रेट के बारे में, रिवर्स रेपो रेट के बारे में, CRR के बारे में, SLR के बारे में, ये सभी भी क्या है भैया, ये सभी भी मॉनेटरी पॉलिसी के उपकरण होते हैं। तो OMO open market operation भी आपका इसी में से एक होता है। तो बेसिकली इसका मतलब क्या है, ऑप्शन ए अनुसूचित बैंकों द्वारा आरबीआई से ऋण लेना, वाणिज्यिक बैंकों द्वारा उद्योग और व्यापार क्षेत्रों को ऋण देना, आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। खैर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो तो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आरबीआई के द्वारा सरकारी प्रतिभूतियां, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का क्रय का मतलब क्या होता है, खरीदना यानी कि बाय, और विक्रय का मतलब क्या होता है, बेचना यानी कि किसकी बात कर रहे हैं भाई आपा? आपा सेल की बात कर रहे हैं। तो जो सरकारी प्रतिभूतियां होती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है, उनको खरीदना और बेचना किसके द्वारा किया जाएगा? आरबीआई के द्वारा। तो इसी ऑपरेशन को बोला जाता है ओएमओ। बेसिकली इसमें होता क्या है वो समझने का प्रयास करते हैं। ये सब कुछ मामला जो आपका होता है वो होता है किसको कंट्रोल करने के लिए, टू एडजस्ट मनी सप्लाई या फिर लिक्विडिटी या फिर फ्लो ऑफ कैश। यानी कि मार्केट में यदि पैसा ज़्यादा आ जाएगा तो इससे क्या होगा कि जनता के पास में पैसा अधिक है, तो जनता के पास पैसा अधिक है, जनता अधिक से अधिक डिमांड करती है, डिमांड करती है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो महंगाई को बढ़ा रही है, ठीक है। यानी कि जब जब जनता के पास में पैसा अधिक होगा तो जनता वस्तुओं की और सेवाओं की डिमांड करेगी, डिमांड अधिक बढ़ेगी तो महंगाई बढ़ जाएगी। अब इसको कंट्रोल तो करना पड़ेगा, कंट्रोल कैसे होगा सर? यदि जनता के पास में पैसा कम आए, यानी लिक्विडिटी कम हो या फिर कैश फ्लो कम हो, या फिर हम कह सकते हैं कि मनी सप्लाई कम हो मार्केट में, तो इससे क्या रहेगा, इससे जनता की डिमांड कम रहेगी और हम महंगाई को कंट्रोल कर लेंगे। एक स्थिति क्या बन सकती है कि यदि जनता के पास में पैसा बिल्कुल नहीं है तो डिमांड कम हो जाएगी। डिमांड कम है इसका मतलब कि जो सप्लाई कर रही है, जो फैक्ट्री उत्पादन कर रही है, प्रोडक्शन कर रही है, उनके पास में डिमांड कम जाएगी तो वो अपना प्रोडक्शन बंद कर देगी। इससे क्या होगा, इससे देश की अर्थव्यवस्था रुक जाएगी, देश के पास में पैसा नहीं रहेगा, पैसा कम हो जाएगा, पैसा खत्म हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि देश मंदी की मार से जूझेगा। अब इसी को क्या करना है, एडजस्ट करना है, यानी कि इतना पैसा अधिक मात्रा भी ना हो मार्केट में कि उससे महंगाई बढ़ जाए, या फिर पैसा मार्केट में इतना कम भी ना हो कि उससे मंदी आ जाए। तो बेसिकली डिक्रीज लिक्विडिटी, यदि हमें कैश ऑफ फ्लो यानी कि flow of money, cash flow को यदि हमें कम करना है, डिक्रीज करना है लिक्विडिटी को, तो आरबीआई क्या करता है, बेसिकली आरबीआई भाई सेल करता है। क्या करता है, सेल करता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को। जैसे मेरे पास में एक पीस ऑफ पेपर है, कागज का टुकड़ा है, और मैं आज जनता से बोलता हूं, मैं सरकार हूं, मैं सरकार ने मैंने क्या किया, मैंने आरबीआई को मेरा कागज का टुकड़ा दिया और बोला कि भाई जनता के पास में पैसा ज़्यादा है तो आप एक काम करो, इस कागज़ के टुकड़े को जिसकी कुछ ना कुछ वैल्यू है ये जनता को दो और जनता से पैसे ले लो, कैश ले लो। तो जनता के पास में सिर्फ कागज़ का टुकड़ा रहेगा, जबकि उसके पास में जो पैसा था वो आरबीआई अपने पास ले लेगा, यानी कि सरकार अपने पास ले लेगी। इससे क्या होगा कि भैया जनता के पास में धीरे धीरे करके पैसा कम हो रहा है, कम होगा पैसा, इसका मतलब क्या हुआ कि अब डिमांड कम हो जाएगी तो महंगाई कंट्रोल में आ जाएगी। तो बेसिकली जब भी हमें क्या करना है, मार्केट से पैसा निकालना है, तो आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल कर देगी, बेच देगी, कागज का टुकड़ा जनता को दे देगी, बदले में पैसा ले लेगी। और यदि पैसा कम है मार्केट में और लिक्विडिटी बढ़ानी है, कैश फ्लो बढ़ाना है, तो बढ़ाने के लिए आरबीआई क्या करती है, बाय करती है, खरीद लेती है। किसको खरीदती है भाई, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को, यानी कि जनता के पास में जो सिक्योरिटी थी in form of piece of paper, तो पेपर अपने पास ले लेगी और बदले में जनता को पैसा दे देगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जनता के पास पैसा जाएगा, जाएगा तो लिक्विडिटी बढ़ जाएगी, कैश फ्लो बढ़ जाएगा। ये मतलब होता है पूरे कंसेप्ट का। आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ आया हुआ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन क्या बोलता है भाई? अगला क्वेश्चन बोलता है कि सर निम्नलिखित करों पर विचार कीजिए। एक कंपनी कर, कॉर्पोरेशन टैक्स, दूसरा सीमा शुल्क, कस्टम ड्यूटी, तीसरा संपत्ति कर, वेल्थ टैक्स, चौथा है उत्पाद कर यानी कि एक्साइज ड्यूटी। इन कथनों में से कौन सा एक अप्रत्यक्ष कर होता है? इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा, ये आपसे पूछा है। केवल एक है, दो और चार है, एक और तीन है, या फिर दो और तीन है, कौन सा इसमें से राइट आंसर है? तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं टैक्स के बारे में। ये कर क्या होता है? कर बेसिकली मैंडेटरी पेमेंट होती है जो हम सरकार को देते हैं, यानी कि कोई भी व्यक्ति कर से नहीं बच सकता है अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट। यानी कि सरकार ने यदि किसी पे कर लगाया है, टैक्स लगाया है, तो सरकार को टैक्स पे करना पड़ेगा, क्योंकि भैया सरकार जो राज्य की या फिर देश की कार्य संचालन करती है, सरकार जो काम करती है देश के लिए, तो नई नई पॉलिसीज वगैरह लेके आती है, तो जनता इनकी सरकार को पैसा तो चाहिएगा, और पैसा कहाँ से आएगा? जनता ही सरकार को पैसा देती है, और बदले में सरकार क्या करती है, नई नई योजनाएं लेके आती है जनता के लिए, ताकि वो कुछ ना कुछ देश की भलाई के लिए, देश के वेलफेयर के लिए काम कर सके। उसको बोलते हैं टैक्स। अब टैक्स आपका दो टाइप का होता है, एक होता है डायरेक्ट टैक्स, दूसरा होता है यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स। इसका मतलब ये हुआ कि डायरेक्ट का मतलब सबसे पहले समझते हैं कि भाई ये डायरेक्ट का मतलब क्या होता है। इसको हिंदी में बोलते हैं प्रत्यक्ष कर। मतलब ये हुआ कि भाई देखो, जिस व्यक्ति के ऊपर टैक्स लगाया जाएगा, टैक्स का मतलब होता है कुछ पैसा सरकार को देना है, तो जिस व्यक्ति पर या फिर जिस संस्था पर टैक्स लगाया जाएगा, यदि उसका भुगतान वह स्वयं करती है तो इसका मतलब क्या है, टैक्स कैसा है, डायरेक्ट है, ठीक है। Point of incidence and the point of payment is same. जिस व्यक्ति और संस्था पे कर लगेगा, यदि उसका भुगतान वह स्वयं करता है तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। जैसे एग्जांपल इनकम टैक्स बोलते हैं अपन, तो इनकम टैक्स व्यक्ति की सालाना इनकम पे लगता है और वो सेम व्यक्ति जिसके ऊपर कर लगाएगा वह स्वयं उसका भुगतान करता है, तो टैक्स कैसा है, डायरेक्ट टैक्स है। लेकिन इसमें आपसे क्या पूछा है कि अप्रत्यक्ष का कौन कौन से है। अप्रत्यक्ष का मतलब ये हुआ कि point of incidence and the point of payment is different, यानी जिस भी व्यक्ति और संस्था पर टैक्स लगाया जाएगा उसका भुगतान वह स्वयं न करके कोई दूसरा कर रहा है तो टैक्स कैसा है, अप्रत्यक्ष टैक्स है। जैसे एग्जांपल जीएसटी, ठीक है, जीएसटी। अब इनमें से देखते हैं भाई, सबसे पहला है कंपनी कर यानी कि कॉर्पोरेशन टैक्स। अब बेसिकली बात की जाए तो ये कॉर्पोरेट टैक्स होता क्या है, इसको समझते हैं। अब कोई भी फैक्ट्री लगा लो, जैसे मैंने एग्जांपल लिया कि भैया ये कोई फैक्ट्री है, सी फॉर कंपनी है, और ये कंपनी क्या कर रही है, बिस्कुट का उत्पादन कर रही है, बिस्कुट को बना रही है। अब बिस्कुट बनाएगी तो एक साल के अंदर भैया ये अपना खर्चा काट कोट के कुछ ना कुछ प्रॉफिट तो कमाएगी, बिल्कुल सही बात है। तो मान के चलते हैं कि एक साल के अंदर इस कंपनी ने सौ रुपए प्रॉफिट कमाया, सिर्फ मान के चल रहे हैं अपन, क्या कमाया, सौ रुपए का प्रॉफिट कमाया। तो प्रॉफिट किसका है सर, कंपनी का प्रॉफिट है। अब इस टोटल प्रॉफिट में से जिसकी वैल्यू सौ रुपए है, अब इस टोटल सौ रुपए में से कुछ पैसा टैक्स के रूप में सरकार को देना पड़ता है। जैसे मान के चलते हैं कि इस कंपनी के ऊपर टैक्स लगा, कॉर्पोरेट टैक्स लगा तीस परसेंट, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सौ में से अब तीस रुपया किसको देना पड़ेगा, सरकार को देना पड़ेगा। तो यह टैक्स कैसा हुआ कि सर कंपनी के प्रॉफिट पे टैक्स लगा है तो कंपनी अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा सरकार को पे कर रही है, मतलब कि टैक्स कौन पे कर रहा है सर, कंपनी पे टैक्स लगा और कंपनी खुद क्या कर रही है, टैक्स पे कर रही है। तो भैया जिसके ऊपर टैक्स लगा यदि उसका भुगतान वह स्वयं करता है तो टैक्स कैसा है, डायरेक्ट टैक्स होता है। तो सर पहले वाला ऑप्शन तो सही नहीं होगा आपका, क्योंकि कंपनी टैक्स कौन कैसा होता है आपका, ये होता है आपका एनुअल प्रॉफिट ऑफ कंपनी और कंपनी स्वयं पे करती है, तो ये तो आपका डायरेक्ट टैक्स का एग्जांपल है, ये तो सर नहीं आएगा। सेकंड बात करते हैं भाई सीमा शुल्क कस्टम ड्यूटी की। इस कस्टम ड्यूटी का मतलब क्या होता है, मान के चलिए कि भैया सीमा का मतलब आप समझते हो कि रेखा, सीमा रेखा की बात की जा रही है, तो मान के चलते हैं कि भैया ये अपना देश इंडिया है, भारत है, और ये साइड वाला देश कौन सा हो जाएगा, मान के चलते हैं भैया नेपाल है, ठीक है, एक देश इंडिया है, दूसरा देश नेपाल, नेपाल है। तो अब भारत के अंदर कैसी इकोनॉमी है सर, भारत तो ओपन इकोनॉमी है, यानी कि भारत दूसरे देशों के साथ में आयात निर्यात करता है। तो इकोनॉमी कैसी है सर, ये तो हमारी ओपन इकोनॉमी को फॉलो करता है, यानी कि भारत का जो माल है, वस्तुएं और सेवाएं हैं वो विदेशों में जाती है, जबकि विदेशों में बना हुआ गुड्स और जो सर्विसेज है वो भारत के अंदर आती है। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान चल, मान के चलते हैं कि भैया एक पेंसिल, ये एक पेंसिल है, ये पेंसिल कहाँ बनी सर, नेपाल में बनी, और नेपाल में पेंसिल बनती है तो भारत ने इसकी डिमांड की, भारत के अंदर जैसे ही पेंसिल एंटर करेगी तो बेसिकली क्या करना पड़ेगा सर, सीमा को पार करना पड़ेगा। तो सीमा पे भैया क्या किया, रोक लिया, सीमा पे रोक लिया इसको और बोला कि भैया आपने क्या किया है, आपने जो पेंसिल जो है ये, ये नेपाल से भारत में एंटर कर रही है तो सीमा को पार कर रही है, सीमा को पार कर रही है तो इसको क्या करना पड़ेगा, इस पेंसिल के ऊपर टैक्स लगेगा जिसको बोलते हैं सीमा शुल्क, क्योंकि सीमा को पार कर रही है उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन एक्चुअली में सरकार ने टैक्स तो वसूल लिया, उसके बाद में इसको पे कौन करेगा सर, पे तो टैक्स को करेगा जो व्यक्ति लास्ट में इस पेंसिल को परचेज करेगा, तो उसके अंदर कस्टम ड्यूटी जुड़ा हुआ होता है। तो लास्ट में सर सरकार ने तो टैक्स लगा दिया, लेकिन एक्चुअल में उसकी भरपाई कौन कर रहा है सर, आम जनता कर रही है जिसने भी उस पेंसिल को परचेज किया, खरीदा है। तो सर इसका मतलब ये हुआ कि टैक्स कैसा है सर, टैक्स तो आपका अप्रत्यक्ष हो गया, इनडायरेक्ट हो गया। तो एक तो आपका ये सही हो जाएगा सेकंड वाला। तीसरा ऑप्शन है संपत्ति कर। जब भी भैया वेल्थ टैक्स की बात करते हैं, आपके पास में जो भी आपकी प्रॉपर्टी है, चल और अचल संपत्ति है, उसके ऊपर टैक्स जो पे करता है वो व्यक्ति स्वयं पे करता है, तो टैक्स कैसा है सर, डायरेक्ट टैक्स है। लास्ट में बात करते हैं उत्पाद शुल्क, एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी का मतलब ये हुआ कि कंपनियों के अंदर, फैक्ट्री के अंदर जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वस्तुओं का, जैसे इसी कंपनी की बात करते हैं, इस कंपनी में बिस्कुट बनाए जा रहे हैं, तो बिस्कुट जब बन रहे हैं भैया तो इसके ऊपर क्या है, एक टैक्स देना पड़ता है, टैक्स लगता है एक्साइज ड्यूटी। हालांकि अभी तो इसको समाप्त कर दिया, अब तो जीएसटी आ चुका है, है ना, जीएसटी आ चुका है, लेकिन पहले क्या था भैया, एक्साइज ड्यूटी लगती थी यदि ऐसे कोई भी आपकी बिस्कुट बन रहा है, चिप्स बन रही है, साबुन बन रही है, उसके ऊपर। तो उत्पादन शुल्क इसको बोलते हैं, उत्पाद शुल्क बोलते हैं कि वस्तुओं का जब उत्पादन होता है उसके ऊपर सरकार एक टैक्स लगाती है, इसको बोलते हैं एक्साइज ड्यूटी।
तो बेसिकली जब वस्तु बनी, जब ये बिस्कुट बना, इसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लग गया, लेकिन उसके बाद में इसको पे कौन करेगा सर? पे तो जो व्यक्ति उस बिस्कुट को परचेज करेगा, जो उपभोक्ता कंज्यूमर उस बिस्कुट के डब्बे को परचेज करेगा, लास्ट में तो उसको ही पे करना पड़ेगा। तो भैया लगा किस पे सर? कंपनी पे लगा, लेकिन पे कौन कर रहा है सर? आम जनता कर रही है। तो टैक्स कैसा है भैया? इनडायरेक्ट टैक्स हो जाएगा। तो दो बातें हमने पढ़ी, कौन कौन सी सर? कंपनी टैक्स और संपत्ति कर, ये दोनों के दोनों क्या है सर? डायरेक्ट टैक्स होते हैं। लेकिन सीमा शुल्क और एक्साइज ड्यूटी ये कैसे है? अप्रत्यक्ष है। पूछा क्या है? अप्रत्यक्ष पूछा है। तो दो और चार आपका राइट आंसर हो जाएगा, अप्रत्यक्ष कर हो जाएगा। हालांकि पहले बहुत सारे कर थे आपके, लेकिन अब तो जीएसटी आ चुका है। तो आपके जैसे एक्साइज ड्यूटी की बात करते हैं तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट जिसके अंदर पेट्रोल डीजल आता है, नेचुरल गैस, अल्कोहल, इनके ऊपर अभी भी एक्साइज ड्यूटी लगती है। लेकिन बाकी के जो आपके अदर प्रोडक्ट बच गए उनके ऊपर अभी उनके स्थान पर क्या आ गया? एक्साइज ड्यूटी के स्थान पर जीएसटी आ चुका है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, ध्यान से पढ़ें। ये बोलता है निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन वैध मुद्रा, वैध मुद्रा मतलब क्या हुआ कि लीगल करेंसी की बात की जा रही है, लीगल टेंडर मनी की बात की जा रही है, के अर्थ में सही वर्णित करता है। सही बात बतानी है आपको लीगल टेंडर मनी के बारे में। ये क्या रहेगा? न्यायालय में विधिक मामलों के लिए फीस को चुकाने में जो मुद्रा दी जाती है। बी, वह मुद्रा जो कोई ऋणदाता जो कर्ज देता है, जो लोन देता है, अपने दावों को निपटाने में स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है। या फिर सी है चेक, ड्राफ्ट, विनिमय बिलों आदि के रूप में बैंक मुद्रा, या फिर किसी देश में चलन में धातु मुद्रा। तो क्या रहेगा इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो बेसिकली लीगल टेंडर की बात की जा रही है, लीगल टेंडर मनी की बात की जा रही है। जैसे भारत की बात करते हैं तो भारत के अंदर जो आपका करेंसी है, जो आरबीआई के द्वारा नोट छापे जाते हैं, वो क्या होता है? बेसिकली लीगल टेंडर मनी होता है। क्योंकि यदि आप उसको कहीं पे भी यूज करते हैं तो सामने वाला उस पैसे को लेने से मना नहीं कर सकते हैं। जैसे आप किसी फ्लाइट में जाते हैं, आप किसी बस की यात्रा करते हैं, आप किसी ट्रेन में जाते हैं, किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाते हैं, या फिर एक्स वाई जेड आप कहीं पे भी देश में जाते हैं, तो जो आपकी लीगल टेंडर मनी है, जिसको हम क्या बोलते हैं, करेंसी, यानी कि हमारा मनी बोलते हैं, भारतीय रुपया बोलते हैं, वो कैसा है भैया? वो लीगल है, वैध है, क्योंकि सरकार के द्वारा अप्रूवल किया गया, आरबीआई अप्रूवल करता है, तो वो कैसा आपका लीगल टेंडर होता है कि उसको सामने वाला लेने से मना नहीं कर सकता है। तो उसी के बारे में आपसे पूछा है। तो चारों में से ऑप्शन नंबर बी देखिए क्या है कि वह मुद्रा जो कोई ऋणदाता जिसने लोन दिया है अपने दावों को निपटाने में स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है। यानी कि बाध्य का मतलब क्या है कि जबरदस्ती भैया आपको स्वीकार करना ही करना पड़ेगा। यानी कि यदि आपने मेरे को क्या दिया, लोन दिया, अब लोन पैसे के रूप में दिया, जब वापस मैं लोन को चुकाऊंगा और यदि मैं आपको लीगल टेंडर मनी देता हूं, जो हमारा भारतीय रुपए है वो आपको मैं देता हूं, तो आप लेने के लिए उस रुपए को बाध्य होते हैं, आप पैसे को लेने से मना नहीं कर सकते हैं। तो उसको क्या बोलते हैं भाई, उसको बोलते हैं लीगल टेंडर मनी बोलते हैं। तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि भारत के अंदर, इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर जो करेंसी है वो करेंसी दो टाइप से है भैया। कौन कौन से दो टाइप से है कि सर एक तो हमारे पास में ना कागजी मुद्रा होती है, जो कागज वाली नोट है, जैसे 10 का, 20 का, 50 का, 100 का, 200 का, 500 का, 2000 मंगलयान हमारा, तो ये क्या भैया कागजी मुद्रा है, ठीक है। उसके अलावा क्या हो सकते हैं सर, कोइंस हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, कोइंस हो सकते हैं। लेकिन कागज की मुद्रा की बात करते हैं तो ये होता है अनलिमिटेड लीगल टेंडर मनी, क्योंकि ये आप सामने वाले को कितना दो, यदि सामने वाला आप में एक हज़ार रुपये मांगता है तो आप दे सकते हो कागज़ की मुद्रा, यदि एक हज़ार करोड़ रुपए मांग रहा है तो आप उसको कागजी मुद्रा दे सकते हो, यानी कि कितना भी पैसा आप कागज़ के रूप में पे कर सकते हो, उसको बोलते हैं अनलिमिटेड लीगल टेंडर मनी बोलते हैं। लेकिन कोइंस की बात करते हैं भैया, सिक्कों की बात करते हैं, तो सिक्के आपके लिमिटेड लीगल टेंडर मनी होते हैं। कैसे होते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सामने वाला आप में से एक लाख रुपए मांग रहा है और आपने उसको क्या किया, एक लाख के सिक्के जाके पकड़ा दिए, बोला कि ले भाई गिन ले, पूरे एक लाख रुपए हैं सिक्के के रूप में, तो वो आपका सामने वाला स्वीकार करने से मना कर सकता है। क्यों, लीगल टेंडर तो है लेकिन कैसा है, लिमिटेड है, तो उसके लिए आपके एक लिमिट दी गई है। कोइनेज एक्ट 2011 के माध्यम से आप मैक्सिमम जो आपके रुपए है वो 1000 तक के कोइन पे कर सकते हैं, यानी कि 1000 तक के आप कोइन आपको देते हो, देते हो सामने वाले को, तो वो स्वीकार उसको करना पड़ेगा, स्वीकार करने के लिए बाध्य है। लेकिन इससे अधिक आप सिक्के देते हो उसको तो भैया वो मना कर सकता है, वो कह सकता है आपसे कि मेरे को कागजी मुद्रा चाहिए, ठीक है। तो कागजी मुद्रा आपकी नोट वाली क्या होती है, अनलिमिटेड लीगल टेंडर होता है, जबकि कोइंस की बात करते हैं तो लीगल टेंडर मनी होता है, एक हज़ार रुपये तक के आप कोइंस दे सकते हो। तो क्या पढ़ा, वह मुद्रा जो कोई ऋणदाता अपने दावों को निपटाने के लिए स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है, यानी कि मना नहीं कर सकता है भैया, ठीक है, उसको लेना पड़ेगा क्योंकि क्या है, वैध मुद्रा है, लीगल टेंडर मनी होता है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो भाई बेहतरीन क्वेश्चन आ चुका है। ये क्या बोलता है, ये कह रहा है भैया आपके सामने, मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसे बाबुल मक्का या फिर मक्का द्वार कहा जाता था? खैर इसका आंसर तो साथ में लग गया है, कोई बात नहीं है। कालीकट, भरूच, कैम्बे या फिर सूरत। तो ऑप्शन तो डी है, आपको पता लग गया होगा, सूरत हम कहते हैं, ठीक है। लेकिन Babul Makka very very important question है भैया, एग्जाम के अंदर डायरेक्ट पूछा जाएगा। मुगल काल, मुगलिया शासन की बात कर रहे हैं, तो बेसिकली बात की जाए तो मुगल शासन के दौरान जो सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह जो आपका था, बंदरगाह को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, पोर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पोर्ट बोलते हैं। सबसे महत्वपूर्ण की बात करते हैं तो वो कौन सा था आपका, सूरत था।
बाबुल का मक्का क्यों बोला, मक्का द्वार क्यों बोला? क्योंकि जो मुसलमान लोग हज यात्रा के लिए जाते हैं, मुसलमान लोग प्रत्येक वर्ष हज यात्रा के लिए जाते हैं, कहाँ जाते हैं सर? सऊदी अरब के अंदर जाते हैं, क्योंकि सऊदी अरब के स्थान क्या पड़ता है? मक्का और मदीना पड़ता है। सऊदी अरब में क्या है? मक्का और मदीना आपका स्थान पड़ता है। तो यहाँ पे हज यात्रा के लिए क्या जाते हैं भैया? मुसलमान जाते हैं मदीना। तो पहले क्या था सर? पहले फ्लाइट वगैरह तो थी नहीं मुगल शासन में। उस टाइम पे यदि आपको सऊदी अरब जाना है तो कहाँ से होकर जाओगे सर? हमें तो जाना पड़ेगा समुद्री मार्ग से, यानी कि पानी से होकर। क्यों जाना पड़ेगा? क्योंकि ये हमारा कंट्री भारत है, यहाँ पे गुजरात पड़ता है, गुजरात में सूरत पड़ता है, सूरत में आपका बंदरगाह है, और यहाँ पे पड़ती है अरब कंट्रीज। क्या पड़ती है? अरब कंट्रीज। तो यदि मुसलमान लोगों को हज यात्रा के लिए जाना है सऊदी अरब, तो किस रास्ते से जाते थे पहले मुगल शासन में? सर यहीं से जाते थे आपका पानी से होकर। पानी पड़ता है यहाँ पे ना, यहाँ पे आपका अरब सागर है, पानी है, तो पानी से होकर समुद्री मार्ग से आप कहाँ जाना पड़ता था? हज यात्रा के लिए सऊदी अरब जाना पड़ता था। तो बेसिकली क्या था कि सबसे महत्वपूर्ण पोर्ट जो आपका था उस टाइम पे सूरत था। पोर्ट का मतलब क्या होता है कि समुद्री मार्ग से जो भी व्यापार होता है, जो भी आदान प्रदान होता है वस्तु और सेवाओं का, यदि समुद्री मार्ग से होता है तो वो कहाँ पे किसके माध्यम से होता है? पोर्ट के माध्यम से होता है। पोर्ट पे आएगा माल, यहाँ पे ठहरेंगे, इसके माध्यम से फिर आपका पूरे देश में फैल जाता है। तो बेसिकली पोर्ट बने हुए हैं। वर्तमान में भी भारत में तेरह बड़े मेजर पोर्ट हैं और लगभग डेढ़ सौ के आसपास में छोटे पोर्ट हैं, ठीक है, बंदरगाह जिसको आप बोलते हैं। तो इसका क्वेश्चन के राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूरत हो जाएगा। उसके अलावा बात करते हैं जो जो आपका मक्का स्थान है पड़ता है सऊदी अरब के अंदर, उसके संस्थापक कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? पैगंबर इस्माइल हो जाएगा। तो जो मक्का है भैया, इसके संस्थापक कौन है? संस्थापक हो जाएंगे पैगंबर इस्माइल हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद करना है। उसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सरब कर लगाया जाता था। तो एक टाइप का टैक्स है, वैसे तो टैक्स की बात हम कर ही रहे हैं, लेकिन ये टैक्स आपका अभी का नहीं है। इस टैक्स को बात करते हैं तो आपका जब आपके मध्यकालीन भारत था उस टाइम का, या फिर प्राचीन भारत में भी टैक्स थे आपके, तो उस टाइम की बात कर रहे हैं। सरब एक टाइप का टैक्स था, शराब की बात नहीं कर रहे, सरब टैक्स की बात कर रहे हैं। तो किस पर लगाया जाता था ये टैक्स? व्यापार पर, सिंचाई पर, गैर मुसलमानों पर, या फिर उद्योग पर? क्या रहेगा भैया इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो खैर सरब की बात करते हैं तो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका आंसर रहेगा सिंचाई कर था। कैसा कर था भाई? सिंचाई कर था। बेसिकली उलेमाओं के आदेश के ऊपर फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। किसके द्वारा लगाया गया? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लगाया गया था। यदि आप कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो आपको मैं कुछ एक पॉइंट नोट करवाना चाहूँगा फिरोज शाह तुगलक के बारे में, साथ में नोट कर लेना। और यदि आप आगे निकल जाऊं मैं तो वापस से वीडियो को बैक करना, दोबारा देखना और सारी की सारी बातें आपको यहाँ से लिखनी है, ठीक है। बेसिकली कर किस पे है सर? सिंचाई पे है। और सिंचाई के बाद में जो भी उपज होती थी, किसान जो भी आपका खेतों के अंदर उपज करते थे, उसका एक बटा दस भाग, एक बटा दस भाग, यानी कि यदि सौ किलो गेहूं है तो सौ में से दस किलो गेहूं किसको देने पड़ते थे? आपके मुसलमानों को देने पड़ते थे। मुगल शासनकाल, यानी कि मुगल नहीं, तुगलक शासनकाल की बात कर रहे हैं, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा सरब कर को लगाया गया था। अब फिरोज शाह तुगलक की बात करते हैं तो इनका बेसिकली जो शासनकाल था वो आपका था तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अठासी।
फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक इनका शासनकाल था। तेरह सौ अट्ठासी के अंदर इनकी डेथ हो जाती है और दिल्ली के अंदर इनका क्या बना हुआ है, मकबरा बना हुआ है। उसके अलावा और बात करते हैं तो क्या याद रखना आपको कि जजिया जो आपका कर है जो कि गैर मुसलमानों पर लगता है, तो जजिया कर बड़े स्तर पर लागू किया और ब्राह्मणों पर इस कर को लगाया गया था बड़े स्तर पर, किसके द्वारा, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। जकात कर मुस्लिम कर होता है, खराज कर हिंदुओं पर लगता है, खुम्स की बात करते हैं तो लूट के माल पर टैक्स लगता है। और बेसिकली बात करें तो फिरोज शाह तुगलक को दिल्ली सल्तनत का अकबर कहा जाता था। क्या कहा जाता है? अकबर कहा जाता था, कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये बनता है। उसके अलावा बात की जाए तो 300 से अधिक इन्होंने शहर बसाए। उसके अलावा बात करते हैं तो तेरह सौ इक्यावन में इनके पुत्र फतेह खां के नाम पर क्या बसाया, फतेहाबाद को बसाया। तेरह सौ चौवन के अंदर इन्होंने क्या बसाया, हिसार को बसाया। सिरसा में हरनीखेड़ा को बसाया। और मेवात की बात करते हैं तो फिरोजपुर झिरका को इन्होंने बसाया था। तो ये भी आपको इतने सारी चीज़ें याद करनी है। किसानों का ऋण माफ करने वाला प्रथम सुल्तान था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके जो फार्मर लोग होते हैं तो किसानों का ऋण माफ करने वाला ये क्या था, पहला सुल्तान था। उसके अलावा नहरों का निर्माण इन्होंने करवाया, पांच बड़ी और तीन सौ कृत्रिम नहरें बनाई थी। कृत्रिम कौन सी होती है, जो कि हाथ से बनाई जाती है, कृत्रिम होती है, व्यक्ति खुद बनाता है, ठीक है। तो उसके अलावा बात करते हैं तो नहर का, नगर का, अस्पताल का, मैरिज प्लेस का, इसका भी निर्माता कहा जाता है फिरोज शाह तुगलक को। आत्मकथा की बात करते हैं तो फतूहात ए फिरोज शाही इनकी आत्मकथा का नाम है। पुस्तक की बात करें तो तारीख ए फिरोज शाही पुस्तक का नाम है। उसके अलावा सबसे अधिक दास भी इन्हीं के शासनकाल में थे, एक पॉइंट अस्सी लाख। कितने थे भाई? एक पॉइंट अस्सी लाख दास सबसे अधिक इन्हीं के शासनकाल में देखने को मिलते हैं। उसके अलावा भिख और अदा नामक सिक्के जारी किए इन्होंने और सेना के पद को वंशानुगत किया था, सती प्रथा को बंद किया, सबसे अधिक रोजगार दिए। तो इतनी सारी बातें आपको यहाँ से याद रखनी है। किसके बारे में? फिरोज शाह तुगलक के बारे में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रेहला किसमें लिखी गई थी आपसे पूछा है। चौदहवीं शताब्दी में इब्न बतूता द्वारा अरबी में, पंद्रहवीं शताब्दी में अब्दुल रज्जाक द्वारा फारसी में, तेरहवीं शताब्दी में इब्न बतूता द्वारा फारसी में, या फिर तेरहवीं शताब्दी में मार्को पोलो के द्वारा इतावली यानी कि इटालियन भाषा में लिखी गई थी। रेहला की बात कर रहे हैं तो बेसिकली रेहला का जो आपका अन्य नाम है वो क्या है? रेहला को हम सफरनामा के नाम से भी जानते हैं। रेहला का दूसरा नाम क्या है? सफरनामा है। एक टाइप की क्या आपकी पुस्तक है, सफरनामा। सफरनामा है तो बेसिकली सिंपल सी बात है कि सफर की बात कर रहा है, जर्नी की बात कर रहा है। ये किसके द्वारा लिखी गई भाई? तो सबसे इसका जो उत्तर है राइट वो क्या रहेगा? इब्न बतूता रहेगा। कब लिखी गई? चौदहवीं शताब्दी में लिखी गई थी। इसको कब लिखा? चौदहवीं शताब्दी में इसको लिखा गया। किस भाषा में? अरबी भाषा में। तो यहाँ से देखो कितने सारे क्वेश्चन बनते हैं। सफरनामा, रेहला का दूसरा नाम क्या है? सफरनामा है। किसने लिखी? इब्न बतूता ने लिखी। किस भाषा में लिखी? अरबी भाषा में लिखी। कब लिखी भाई? चौदहवीं शताब्दी में इसको लिखा गया था। अब बात करते हैं इब्न बतूता की। ये जो व्यक्ति है इब्न बतूता, ये चौदहवीं शताब्दी में क्या होता है? ये आपका तेरह सौ तैंतीस के अंदर आता है भारत में। कहाँ आता है? भारत में आता है। कहाँ से आया? तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट की एक कंट्री पड़ती है जिसको हम किस नाम से जानते हैं? सर नाम तो कंट्री का हमें याद है, क्या नाम है भैया? मोरक्को है। क्या नाम है? मोरक्को है। उस मोरक्को से चलकर भारत के अंदर आता है इब्न बतूता 1333 ईस्वी में। कब आता है? 1333 ईस्वी में आता है। किसके शासनकाल में आया ये आपको याद रखना है। तो उस टाइम पे भारत के अंदर दिल्ली सल्तनत चल रही थी और आपका शासनकाल किसका था? तुगलक वंश आपका चल रहा था। मोहम्मद बिन तुगलक कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको हम पागल सुल्तान के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो उनके शासन में मैंने लिखा मोहम्मद बिन तुगलक यानी कि एमबीटी, इनके शासनकाल में 1333 में के जो आपकी रेहला को लिखने वाले इब्न बतूता है वो भारत की यात्रा करते हैं। कब तक यहाँ पे रहे थे? 1333 से लेकर 1342 तक भारत में रहे थे। ये भी आपको याद करना है यहाँ से, ठीक है। उसके अलावा बात करते हैं तो वर्णन किसका मिलता है? तो एक तो अपनी जो यात्रा है उसके बारे में इन्होंने बात की थी, यात्रा का वृत्तांत सुनाया। उसके अलावा मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में जो भी आपका जो जो भी आपका राजनीतिक व्यवस्था थी, सामाजिक व्यवस्था थी, उसका वृत्तांत इन्होंने अपनी बुक के अंदर अच्छे से किया है, ठीक है। उसके अलावा बात करते हैं तो इब्न बतूता को मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया था। उसके अलावा बात करें तो 1342 के अंदर, कब? 1342 के अंदर इब्न बतूता को मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किस कहाँ भेजा गया? चीन में दूत बनाकर भेजा गया था। क्या बनाकर? चीन में दूत बनाकर भेजा गया था। और किसके पास भेजा? तो चीन के उस टाइम पे शासक टोंग्यू के पास भेजा था। किसके पास में? टोंग्यू के पास में भेजा था। इतनी सारी बातें आपको यहाँ से याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या भैया, भारत के किस भाग में लौटते हुए मानसून के कारण वर्षा होती है? तो बेसिकली मानसून के बारे में आप सुनते हो कि जैसे ही आपका मानसून आपका लगभग जून के आसपास स्टार्ट हो जाता है और आपका लगभग नवंबर के सॉरी सितंबर तक आपका मानसून चलता है। तो बेसिकली जो मानसून होता है जिस टाइम पे अच्छी खासी भारत के अंदर वर्षा होती है उसकी बात यहाँ पे की जा रही है, ठीक है। तो लौटते हुए मानसून की बात कर रहे हैं। दो आपको नाम पढ़ने हैं, एक होता है उठता हुआ मानसून और एक होता है लौटता हुआ मानसून। सबसे पहले लौट लौटने से पहले हम बात करते हैं किसकी, उठते हुए मानसून की बात करते हैं। तो बेसिकली उठता कब है सर? ये उठता है फर्स्ट वीक ऑफ जून। कब उठता है? फर्स्ट वीक ऑफ जून के अंदर ये उठता है। और कहाँ से उठता है? तो जैसे हम बात करते हैं कि ये हमारा क्या है, भारत है, साउथ इंडिया है, जिसको आप प्रायद्वीपीय भारत भी बोलते हैं। अच्छा, प्रायद्वीपीय भारत क्यों बोलते हैं? क्योंकि सर प्रायद्वीप वो होता है, पेनिनसुला वो होता है जिसके तीन ओर पानी हो। जैसे भारत की बात करते हैं, साउथ इंडिया की बात करते हैं, तो इस साइड में भैया अरब सागर है। क्या है? अरब सागर है, पानी है। नीचे क्या है? इंडियन ओशियन सर, क्या है? इंडियन ओशियन है, पर इनकी हिंद महासागर है। और यदि बात करते हैं आप पूर्व साइड में, तो यहाँ क्या पड़ता है सर? बे ऑफ बंगाल पड़ता है, बंगाल की खाड़ी पड़ती है। तो जो आपका फर्स्ट वीक होता है जून का, तो दो तरह से आपका क्या उठता है, मानसून उठता है। एक तो उठता है दक्षिण पश्चिम से, दक्षिण पश्चिम से मानसून कहाँ से उठता है? ये केरल के नीचे वाले साइड यानी कि इस समुद्र से उठता है, दक्षिण पश्चिम से, और ये उठ के मानसून आपका भारत की ओर ट्रेवल करता है। तो भारत में जो वर्षा होती है चौमासे में बोलते हैं मानसून में, तो 75% वर्षा, 75% जो बारिश होती है वो इसी मानसून से होती है। कौन सा? जिसको बोलते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून, जो आपके केरल के नीचे साइड से अरब सागर से उठता है। बाकी इसी टाइम में आपका बे ऑफ बंगाल से भी क्या उठता है भैया? मानसून उठता है। कहाँ से? बे ऑफ बंगाल से भी मानसून उठता है। तो बेसिकली होता क्या इसमें कि मानसून ये उठता हुआ है, जो कि आपका हरियाणा, पंजाब, यानी कि जो भी आपके राज्य पड़ते हैं बीच में, महाराष्ट्र हो गया, उसके अलावा गोवा हो गया, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, तो यहाँ से बारिश करता है। उसके बाद में ये घूम घाम के हिमालय पर्वत से टकराकर वापस घूम जाता है और वापस घूमता है। तो अब क्या बोल सकते हैं आप, अब ये कौन सा मानसून है सर? लौटता हुआ मानसून हो चुका है। तो अब लौट वापस लौट रहा है भैया, तो कहाँ आएगा? लौटता हुआ वापस से आपका इसी तरफ आपका मूव करता है, नीचे आपका बंगाल की खाड़ी से होता हुआ मूव करता है किस साइड में, केरल के बाद में ये आपका निकल जाता है प्रशांत, यानी कि जो आपका हिंद महासागर इसमें निकल जाता है, ठीक है। तो लौटता हुआ मानसून बेसिकली बात की जाए तो अक्टूबर में आपका उड़ीसा में बारिश करता है। नवंबर में कहाँ करता है सर? नवंबर में करता है उड़ीसा के नीचे जो आपका क्या पड़ता है यहाँ पे आंध्र प्रदेश पड़ता है, यहाँ बारिश करता है। और दिसंबर माह की बात करते हैं तो तमिलनाडु और केरल के अंदर अच्छी खासी बारिश करता है। कहाँ करता है सर? ये बारिश करता है अच्छी खासी तमिलनाडु और केरल के अंदर। तो यहाँ पे सबसे अधिक वर्षा होती है लौट लौटते हुए मानसून की दिसंबर के महीने में, यानी कि ठंड के महीने में, शीत ऋतु में बारिश होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा सर? तमिलनाडु हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु हो जाएगा। सबसे अधिक बारिश आपकी तमिलनाडु में करता है लौटता हुआ मानसून। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यही होगा। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, ये polity का क्वेश्चन आ चुका है। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए उपबंध अंतर्विष्ट है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा इस अनुसूची के अधीन नहीं आता है? तो बेसिकली बात की जाए तो अनुसूचियों की बात की जा रही है, शेड्यूल की बात की जा रही है। तो आपसे सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि सर ये अनुसूचियां शेड्यूल होती क्या है? तो बेसिकली जो भी आर्टिकल्स संविधान के अंदर दे रखे हैं उन आर्टिकल्स का विस्तारित रूप ही क्या होती है, अनुसूचियां होती है। यानी कि हम आप क्या करते हैं भैया, आर्टिकल्स को बढ़ा चढ़ाकर पढ़ते हैं, एक्स्ट्रा बातें पढ़ते हैं आर्टिकल्स वाली, किसके माध्यम से? अनुसूचियों के माध्यम से। उसके बाद में आपसे पूछता है कि मूल संविधान के अंदर जिस टाइम पे संविधान लागू हुआ या फिर बना, तो लागू होने के टाइम पे कितनी अनुसूचियां भारत के संविधान में थी? तो आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में पूछे आपसे कि वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं, तो भैया बारह है। इसका मतलब क्या हुआ कि सर चार अनुसूचियों को संविधान में संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था। कौन कौन सी सर? नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं को। खैर हम बात किसकी कर रहे हैं सर? हम बात तो छठी अनुसूची की कर रहे हैं। तो छठी अनुसूची भाई किससे संबंधित है कि अनुसूचित जो आपकी जनजातियां होती है, तो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन व नियंत्रण से संबंधित आपकी होती है छठी अनुसूची, जिसका संविधान के अंदर आर्टिकल नंबर 244 बी के अंदर इसका जिक्र कर रखा है। किसके अंदर? बी बोल दो या फिर दो बोल दो, दो सौ चौवालीस दो के अंदर किसका जिक्र मिलता है? छठी अनुसूची के संबंधित जो आपके राज्य होते हैं, जनजातीय क्षेत्र होते हैं, उनका जिक्र हमें देखने को मिलता है। तो उसके अंदर बेसिकली छठी अनुसूची में चार राज्य शामिल होते हैं। चार कौन कौन से? आपको ट्रिक से याद करने हैं, ममता याद करना है। आपको क्या याद करना है? ममता याद करना है। तो एम से क्या बनेगा? सबसे पहले एम से बन जाएगा मेघालय, दूसरे से क्या बनेगा? मिजोरम बन जाएगा, टी से क्या बनेगा? त्रिपुरा बन जाएगा, और ए से असम बन जाएगा। तो त्रिपुरा भी शामिल होता है, मेघालय भी शामिल है, असम भी शामिल है, लेकिन मणिपुर शामिल नहीं होता है। सर इसको याद कैसे करें, क्योंकि एम से तो मणिपुर भी बनता है। तो देखो भाई, मेघालय हो, मिजोरम हो, मणिपुर हो, तीनों में मैं तो आ रहा है ना, तो आपको करना क्या है बेसिकली, खाली सिंपल जो आपका मैं है उसको आपको छोड़ देना है। जैसे मणिपुर में तो सिंपल मैं है, इसको आपको छोड़ देना है। बाकी मेघालय में मे आ गया, मिजोरम में मी आ गया, तो मे मी को आपको लेना है, किसके अंदर? छठी अनुसूची के अंदर आपको शामिल करना है, सिंपल मैं को छोड़ना है। तो मणिपुर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है कि इस अनुसूची के अधीन नहीं आता है, तो नहीं कौन सा है? मणिपुर नहीं आता है भैया। <clears throat> उसके अलावा चार राज्य शामिल है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम इसके अंतर्गत आते हैं। तो बेसिकली जो आपके चार राज्य हैं, ये चारों के चार राज्य कैसे है भैया? ये राज्य आपके, इनके अंदर जनजातियां जो रहती है उनका प्रशासन देखना, उनके लिए आपका क्या करना, उनके ऊपर कंट्रोल करना, ये केंद्र सरकार की ड्यूटी बनती है। तो जनजातीय परिषद बनाई जाती है सरकार के लिए, ठीक है, और वो आपका इनका प्रशासन वगैरह देखती है ताकि इनका कल्चर बना रहे, इनके अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? अब सबसे पहला क्वेश्चन तो ये बनेगा कि किसकी बात की जा रही है? स्थायी समिति आपकी एक, लेकिन कैसी है? सबसे बड़ी समिति है। इनमें से कौन सी रहेगी? लोक लेखा समिति है, प्राकलन समिति है, सरकारी उपकरण समिति है, या फिर याचिका समिति है, कमेटी ऑन पिटीशन है। ठीक है, लोक लेखा समिति को इंग्लिश में बोलते हैं public account committee, PAC PAC बोलते हैं। प्राकलन समिति का अन्य नाम क्या रहेगा? मितव्ययी समिति बोलते हैं, या फिर इसको बोलते हैं एस्टीमेट कमेटी। क्या बोलते हैं भाई? एस्टीमेट कमेटी बोलते हैं। सरकारी उपक्रम समिति की बात करते हैं तो इसको बोलते हैं पीयूसी, पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी बोलते हैं। सरकारी कंपनियों से संबंधित समिति बोलते हैं। याचिका की बात करते हैं, याचिका समिति कौन सी होती है? तो जो आपका पीआईएल होता है, पीआईएल बोलते हैं ना, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको जनहितवाद बोलते हैं। तो याचिका जो पिटीशन आपकी होती है, पिटीशन की जो कमेटी होती है, यानी कि यदि कुछ भी हमें कोर्ट के अंदर दाखिल करना है, कोई मामला दाखिल करना है, तो उसको बोलते हैं पिटीशन करना, है ना। तो ये समिति आपकी कौन सी रहेगी, इसका राइट आंसर। तो सबसे बड़ी समिति की बात करते हैं तो एक स्थायी समिति है जिसका नाम क्या है? प्राकलन समिति। अब साइज बड़ी का मतलब क्या हुआ कि इसके अंदर जो आपके मेंबर्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, तो प्राकलन समिति इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो सर सबसे पहले हमें बता दो कि प्राकलन समिति जो आपकी होती है इसका गठन कब होता है? प्राकलन समिति का भाई गठन होता है 1950 के अंदर। किसके द्वारा? जॉन मथाई समिति की सिफारिश के आधार पर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जॉन मथाई समिति की सिफारिश के आधार पर क्या होता है? गठन होता है। किसका गठन होता है सर? प्राकलन समिति का गठन होता है, जिसको अन्य नाम क्या है? मितव्ययी समिति के नाम से भी जानते हैं।
या फिर इंग्लिश में एस्टिमेट कमेटी के नाम से जानते हैं। उसके बाद में बात करते हैं कि गठन तो हमने पढ़ लिया, लेकिन सर सबसे बड़ी क्यों बोला? क्योंकि भैया इस समिति के अंदर सबसे अधिक मेंबर 30 मेंबर होते हैं और 30 के 30 कहाँ से होते हैं? लोकसभा से, क्योंकि लोकसभा की है संसदीय समिति बोले हैं तो किसकी समितियां होंगी आपकी? लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स होंगे। सिंपल सी बात है, क्योंकि संसद की समिति है और संसद के आपके दो हाउस होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो मेंबर भी इस समिति में कहाँ से होंगे? सर या तो लोकसभा से होंगे या राज्यसभा से होंगे या फिर दोनों से होंगे। तो बेसिकली प्राकलन समिति में 30 मेंबर टोटल होते हैं, 30 के 30 कहाँ से होते हैं? लोकसभा से होते हैं। तो आपसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन क्या पूछेगा कि ऐसी कौन सी समिति है जिसके अंदर राज्यसभा से एक भी मेंबर नहीं होता है, तो समिति कौन सी है भाई? प्राकलन समिति होती है। ऑप्शन में यदि आए तो आपको ठीक कर लेना है। उसके बाद में कार्यकाल पूछे कि प्राकलन समिति का कार्यकाल कितना होता है, तो एक साल का इनका कार्यकाल होता है। काम क्या करती है समिति? तो काम की बात करें, सरकार जितने भी खर्चे करती है एक साल के अंदर उसके संबंधित आपकी रिपोर्ट तैयार करती है और रिपोर्ट किसको सौंपी जाती है? लोकसभा के अध्यक्ष को सौंपी जाती है, क्योंकि सारे मेंबर लोकसभा के हैं तो लोकसभा में बनती है। तो रिपोर्ट आपकी जो भी रहेगी वो लोकसभा के स्पीकर को सौंप देंगे। साल में जो भी तैयार होती है, सरकार जो भी खर्चे करती है उनसे संबंधित आपकी रिपोर्ट होती है। ठीक है, इतनी आपको याद रखनी है। थोड़ा सा बात करते हैं लोक लेखा समिति के बारे में। लोक लेखा समिति भाई जो भी आपकी होती है पब्लिक अकाउंट कमेटी, तो बेसिकली ये जो आपकी समिति है ये सबसे पुरानी समिति है। क्या है भैया? सबसे पुरानी समिति है। क्यों बोला? क्योंकि इसका गठन 1921 के अंदर हो गया था। जैसे हमने पढ़ा कि प्राकलन समिति का गठन 1950 के अंदर होता है, लेकिन लोक लेखा समिति 1921 के अंदर बन गई थी। तो सबसे पुरानी समिति कौन सी है? पब्लिक अकाउंट कमेटी है। अच्छा, किस एक्ट के माध्यम से बनी? तो मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा, यानी कि जिस जो आपका ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा एक्ट पारित किया गया 1919 में मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम, उसके बेस पे 1921 में लोक लेखा समिति बनती है। इसका कार्यकाल भी एक साल का होता है और स्थायी वित्तीय समिति होती है। उसके अलावा मेंबर्स की बात करते हैं तो लोक लेखा समिति में टोटल मेंबर आपके पंद्रह होते हैं। क्या होते हैं? पंद्रह। लोकसभा से भैया कितने होते हैं? सॉरी बाईस होते हैं, टोटल मेंबर बाईस होते हैं। लोकसभा से बात करते हैं तो पंद्रह मेंबर होते हैं, जबकि राज्यसभा से बात करते हैं तो सात मेंबर होते हैं। ठीक है, टोटल मेंबर बाईस, लोकसभा से पंद्रह, राज्यसभा से सात होते हैं। लोक लेखा समिति में जो अध्यक्ष बनता है वो बनता है विपक्ष का नेता। कौन बनता है? विपक्ष पार्टी का जो भी अध्यक्ष या फिर नेता होता है वो लोक लेखा समिति का सद की अध्यक्ष बनता है। तो ये भी आपको यहाँ से याद करना है। काम क्या करती है? तो सर केंद्र और राज्य से संबंधित जो भी सी ए जी कैग रिपोर्ट तैयार करता है तो उस रिपोर्ट को जांच करती है, यानी कि राज्यों से संबंधित जो आपकी रिपोर्ट होती है वो किसको सौंपी जाएगी? वो राज्यपाल को सौंपता है कैग। तो उसके बाद में राज्यों के अंदर जो पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है उसकी जांच करता है। लेकिन बात किसकी करते हैं आप? संसदीय समिति की बात कर रहे हैं तो संसद में जो आपकी लोक लेखा समिति होती है केंद्र सरकार के जो भी आपका खर्चा करती है उससे संबंधित जो कैग रिपोर्ट तैयार करता है, सी ए जी कैग नामक संस्था जो रिपोर्ट तैयार करती है वो रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपते हैं और राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को इस कमेटी को, पब्लिक अकाउंट कमेटी को सौंप देते हैं। ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, इसलिए लोक लेखा समिति का मार्गदर्शक बोलते हैं सीएजी कैग को, इंपॉर्टेंट है। सरकारी उपक्रम समिति की बात करते हैं, पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी, तो सरकारी कंपनियों से संबंधित जो भी सीएजी कैग रिपोर्ट तैयार करते हैं उस रिपोर्ट की जांच करती है सरकारी उपक्रम कमेटी। कमेटी कब बनती है सर? 1964, 1964 के अंदर बनती है। कृष्ण मेनन समिति की सिफारिश के आधार पर बनती है समिति। और उसके अलावा क्या याद रखना आपको, इसका कार्यकाल भी एक साल का ही होता है। सरकारी उपक्रम समिति का कार्यकाल एक साल का होता है। उसके अलावा याद करना है तो मेंबर कितने होते हैं, तो जैसे लोक लेखा समिति में आपके टोटल 22 मेंबर थे, वैसे ही सरकारी उपक्रम समिति में भी 22 मेंबर होते हैं, 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से, सेम रहेगा एज it is. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का सबसे लास्ट क्वेश्चन आपका कौन सा ये है कि समाज में भैया समानता होने या फिर समानता के होने का निहितार्थ यह है कि उसमें क्या होना चाहिए। समानता की बात करते हैं, इक्वालिटी की बात करते हैं, तो विशेषाधिकारों का अभाव है, अवरोधों का अभाव है, प्रतिस्पर्धा का अभाव है, या फिर विचारधारा का अभाव है। क्या रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है? आईएएस प्रीलिम्स 2017 शिफ्ट फर्स्ट के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर यदि समानता है, इसका मतलब क्या हुआ कि सर भेदभाव नहीं है, किसी भी व्यक्ति के साथ में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए या फिर नहीं होता है। इसका मतलब क्या है सर, विशेषाधिकारों का अभाव है। इसका मतलब तो ये होता है कि किसी भी भारत के अंदर किसी भी व्यक्ति को यदि विशेषाधिकार, विशेष अधिकार नहीं दे रखे हैं तो इसका मतलब क्या है कि समाज के अंदर क्या भैया समानता है। तो ऑप्शन नंबर है इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि संविधान ने भारत के राष्ट्रपति को, उसके अलावा जो आपके राज्यों में राज्यपाल होते हैं उनको, संसद के अंदर जो आपके संसद के सदस्य होते हैं या फिर राज्य विधानमंडल के सदस्य होते हैं, उनको कुछ विशेष अधिकार मिलते हैं। जैसे राष्ट्रपति को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा ड्यूरिंग कार्यकाल, या फिर आपका बात करते हैं तो जो भी सदस्य होते हैं, एम पीज, एम एल एज होते हैं, तो उनको भी गिरफ्तार नहीं किया जाएगा सिविल मामलों में, तो उनके पास में कुछ विशेष अधिकार दिए हुए हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो जहाँ पे होता है विशेष अधिकारों का अभाव, किसी भी व्यक्ति को देश में विशेष अधिकार ना मिले तो हम कह सकते हैं कि यह है समाज के अंदर भैया समानता है। तो आर्टिकल नंबर जब हम संविधान का 14 पढ़ते हैं, 14 पढ़ते हैं, तो वह क्या बोलता है, ये बोलता है विधि के समक्ष समानता, यानी कि कानून के सामने सभी के सभी क्या है भैया समान है, इक्वल है, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने बात की टॉप 10 क्वेश्चंस, लेकिन इतना ही नहीं, हमने पढ़े अभी लगभग सवा सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन हम इस वीडियो के अंदर कवर कर चुके हैं। आपने यदि कॉपी पेन उठा के आप बैठे हो तो आपने साथ साथ नोट कर लिए होंगे। जितना मैंने आपको बोल के बताया तो लिख तो मैं सारा कुछ नहीं पाता हूँ क्योंकि मैं मोबाइल से रिकॉर्ड करता हूँ वीडियो को, तो खैर आपको कॉपी पेन लेके बैठना है। जितनी बातें मैं आपको बताता हूँ सारी की सारी साथ में नोट करनी है। एग्जाम के अंदर आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। हम मैंने जो सीरीज स्टार्ट की है, यदि आप उसको रोज़ देखते हैं और वीडियो को कंप्लीट पूरा करते हैं तो निश्चित तौर पर आपको जीके से आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं होगा, ठीक है। तो आपको अच्छे से लगन के साथ में पढ़ना है और वीडियो को यदि आप डेली देखते हैं रूटीन में अच्छी लगती है, मेरा पढ़ाई आपको समझ आता है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाकी अपने सभी फ्रेंड्स को वीडियो को शेयर कर दे ताकि उनको भी भैया अच्छा खासा लाभ यहाँ से मिल जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, सभी को राम राम।